Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Priya Dogra and I'm back again with another video. आज के इस वीडियो में आप सभी के लिए मैं लेकर आई हूँ google की तरफ से एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी। अगर आप उन लोगों में से हैं जिन्हें एक्सपीरियंस चाहिए google के अंदर काम करने का और साथ-साथ में आपके अंदर कोई स्किल्स नहीं है, फिर भी आप google के अंदर काम करना चाहते हैं, सो ये अपॉर्चुनिटी आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगी because इसके अंदर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट पहले तो ट्रेन किया जाएगा, उसके बाद आपको यहाँ पे जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी मिल सकती है। सो google आपके लिए लेकर आया है free of cost training plus internship plus job, तीनों अपॉर्चुनिटीज़ एक साथ मिल रही है यहाँ पे। सो किस तरह की ये अपॉर्चुनिटी है, कैसे इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं, सारी डिटेल्स आपको वीडियो के अंदर प्रोवाइड करूँगी। बस आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आती है तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। चलते हैं मेन प्लेटफॉर्म की तरफ। आज का जो हमारा मेन ऑफिशियल प्लेटफॉर्म है build your future with Google. आप जानते ही हैं google का एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहाँ पे आपके लिए हर तरह की अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल रहती है, चाहे वो स्कॉलरशिप हो, अप्रेंटिसशिप हो, internships हो, किस तरह के इवेंट्स हो, हर चीज़ आपको यहाँ पे मिल जाएगी। आज का जो हमारा मेन अपॉर्चुनिटी है वो है एक अप्रेंटिसशिप। अगर आपको नहीं पता अप्रेंटिसशिप क्या होती है तो मैं आपको बता दूं, ये होती है जॉब बेस्ड ट्रेनिंग, मतलब ऐसी ट्रेनिंग जो आपको डायरेक्टली लीड करेगी टूवर्ड्स the job. Train आपको किया जाएगा according to the industry standards, कैसे इंडस्ट्री में काम होता है उसी के अकॉर्डिंग आपको सिखाया जाएगा पहले, एंड then after आप उसी पर्टिकुलर कंपनी या फर्म में काम करना शुरू कर सकते हैं। सो वर्क बेस्ड ट्रेनिंग आपको अप्रेंटिसशिप बोला जाता है। यहाँ पे अप्रेंटिसशिप बहुत सारी अवेलेबल है। अगर हम इंडियन लोकेशन की बात करें तो google की जितनी भी कंपनीज हैं वहाँ पे किस तरह की अप्रेंटिसशिप्स अवेलेबल है वो मैं आपको यहाँ पे बताने वाली हूँ। google के अंदर आप देख सकते हैं पहले तो एलिजिबिलिटी दी गई है। एलिजिबिलिटी में ये बताया गया है कि एकेडमिक परफॉर्मेंस आपकी अच्छी होनी चाहिए और आपका लेवल ऑफ एजुकेशन जो है वो भी स्ट्रांग होना चाहिए। इसके साथ साथ अगर आप एमएनसी में काम करना चाहते हैं तो obviously communication skills matters a lot. So आपके पास इंग्लिश की अच्छी खासी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, स्पीकिंग की भी और राइटिंग की भी। उसके बाद आपके पास ऑथराइजेशन होना चाहिए to work in the country जहाँ पे आप अप्लाई कर रहे हैं। ये है आपके पास एलिजिबिलिटी कंडीशन और कुछ ज़्यादा एलिजिबिलिटी नहीं मांगी गई है। एप्लीकेशन मटेरियल यहाँ पे आप देख सकते हैं, एक अपडेटेड रेज्यूमे आपके पास होना चाहिए। कवर लेटर वगैरह जब भी आप अप्लाई करते हैं तो कवर लेटर और एक अपडेटेड रेज्यूमे मांगा जाता है, सो मेक श्योर कि वो आपके पास अवेलेबल हों। और अप्रेंटिसशिप इंडियन लोकेशन के लिए जो है वो चार डिफरेंट डोमेन में आपके लिए अवेलेबल रहती है। आप ये लोग जानते ही होंगे because पहले भी हमने वीडियो में ये चीज़ डिस्कस की है। Data analytics की एक अप्रेंटिसशिप है, Digital Marketing की है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की है और प्रोजेक्ट मैनेजमेंट की है। चार डिफरेंट डोमेन्स हैं जहाँ पे इंडियन लोकेशन में आपके लिए अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम्स अवेलेबल रहते हैं। बट टाइम टू टाइम जिस भी पर्टिकुलर डोमेन में कोई अपॉर्चुनिटी निकल कर आती है मैं साथ ही आपके लिए अपडेट करती हूँ। फिलहाल के लिए यहाँ पे इन चारों में से सिर्फ एक ऐसी डोमेन है जिसमें आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगी, बाकी सारी डोमेन्स में अभी कोई अपॉर्चुनिटी नहीं निकल कर आ रही है इंडिया लोकेशन में। सो हमारे पास जो ये आप देख सकते हैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की अप्रेंटिसशिप है। अगर इस पर आप क्लिक करेंगे तो आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे इनके करियर सेक्शन पे। google का ये करियर सेक्शन है जहाँ पे आपको जितनी भी अपॉर्चुनिटीज़ google की तरफ से लॉन्च की जाती है वो यहाँ पे मिल जाती है। सो यहाँ पे हमारे पास IT department के अंदर 12 ऐसी jobs हैं जो कि आपको मिल सकती हैं। सो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, आप डायरेक्टली google के करियर सेक्शन में भी जा सकते हैं या आप through build your future with Google के साथ भी यहाँ तक पहुँच सकते हैं। सबसे पहले अपॉर्चुनिटी हमारे पास टेक्निकल सोल्यूशन कंसल्टेंट की, ये आपके लिए बेंगलोर कर्नाटका के अंदर निकल कर आ रही है। बैचलर वाले स्टूडेंट भी अप्लाई कर सकते हैं। सेकेंड अपॉर्चुनिटी आप देख सकते हैं इंजीनियरिंग डायरेक्टर सर्च डिस्कवर, ये भी आपके पास बेंगलोर कर्नाटका के अंदर निकल कर आ रही है। इनको रिक्वायरमेंट है head of the business systems YouTube business technology के अंदर भी बेंगलोर कर्नाटका के अंदर। कॉर्पोरेट ऑपरेशन इंजीनियर हैदराबाद तेलंगाना तेलंगाना की तरफ से आपके लिए ये निकल कर आ रही है। इंजीनियरिंग डायरेक्टर की रिक्वायरमेंट है, इंजीनियरिंग मैनेजर की रिक्वायरमेंट है, इंजीनियरिंग मैनेजर पेमेंट्स प्लेटफॉर्म की भी रिक्वायरमेंट है। तो आप देख सकते हैं इसी तरह से 12 ओपनिंग्स यहाँ पे निकल कर आ रही है और यहाँ पे बैचलर लेवल के स्टूडेंट्स भी अप्लाई कर सकते हैं। कितना आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए वो भी यहाँ पे साथ साथ में आपको देखने को मिल जाएगा। तो कोई भी एक जॉब अपॉर्चुनिटी यहाँ पे खोल कर देख लेते हैं। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे मिनिमम क्वालिफिकेशन बैचलर्स मांगी गई है इन कंप्यूटर साइंस या किसी भी IT field में अगर आपने की है। सो, आप पूरी डिटेल्स यहाँ पे देख सकते हैं, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ रहेगी आपकी, कैसे आपने अप्लाई करना है। उसके लिए आप यहाँ पे अप्लाई के बटन पे क्लिक कीजिए और आपके पास आपका एप्लीकेशन फॉर्म खुल कर आ जाएगा। सो, अभी फ़िलहाल के लिए मेरा यही मोटिव था कि मैं आपको IT department के अंदर जितनी भी jobs निकल कर आ रही हैं वो यहाँ पे बता सकूँ। google की तरफ से अभी जॉब ओपनिंग्स निकल कर आई हैं। सो आप एक एक करके अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। पांच स्टेप्स में आपका एप्लीकेशन फॉर्म बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा। फर्स्ट में आपको अपनी प्रोफाइल क्रिएट करनी है, लीगल नेम और कंट्री देनी है और फ़ोन नंबर देना है। Then आप यहाँ पे अपने करियर प्रोफाइल देंगे, रोल इन्फॉर्मेशन देंगे और वॉलंटरी सेल्फ आइडेंटिफिकेशन होगी and then review and apply. ये देते ही आपका एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। सो मेक श्योर एक एक करके आप अपना सारे स्टेप्स कंप्लीट करें। अगर बीच में कोई भी डाउट रहता है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। फिर अगर कोई भी आपको ऐसी प्रॉब्लम्स आती हैं जो इस वीडियो से रिलेटेड नहीं है और प्रीवियस वीडियो से रिलेटेड है, तब भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल पे और मेरे व्हाट्सएप ग्रुप में। वहाँ पे भी मैं 24/7 अवेलेबल रहती हूँ। सो I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई हो। अगर ऐसा कुछ है इसे लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। बाकी हम मिलेंगे अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much, have a good day.